तो कुल चार चीजें हैं जिसे आपको टाइम टू टाइम अपने Samsung Galaxy phone में करना है अगर आपको फोन की बैटरी को अच्छा रखना है। अब फोन की बैटरी को अच्छा रखने के लिए सबसे पहले तो आपको ये चेक करना होगा कि आपके फोन में जो बैटरी है क्या वो अच्छी कंडीशन में है या फिर वो खराब हो चुका है। तो इसके लिए सैमसंग मेंबर्स एप्लीकेशन को ओपन करना है। ये बाय डिफॉल्ट आपके सैमसंग के फोन के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। अगर इनकेस नहीं है तो गैलेक्सी स्टोर ओपन करके आप सैमसंग मेंबर एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। देन इस सपोर्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके फोन डायग्नोसिस के अंदर चले जाना है एंड सबसे ऊपर आपको बैटरी स्टेटस दिखेगा, इसके ऊपर टैप करना है एंड कुछ ही समय में आपको आपका बैटरी स्टेटस बता देगा किस कंडीशन में है, गुड है, एवरेज है, पोर है। तो battery life अगर आपकी फोन में गुड है, अच्छा है, तब आपको नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाना चाहिए। इसके लिए फोन डायलर को ओपन करना है और एक कोड एंटर करना है, star hash double nine double zero hash. यहाँ पे आपको कोई भी ऑप्शन को छेड़ना नहीं है, एकदम नीचे स्क्रॉल करके जाना है एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा Battery Stats Reset. सिंपली इस ऑप्शन के ऊपर टैप करके आपके फोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप हो जाता है Battery Calibration का। Battery Calibration एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। कई बार आपने देखा होगा कि फोन का बैटरी परसेंटेज शो कर रहा है 40%, बट अचानक से 5, 10, 15 मिनट के बाद फोन का परसेंटेज एकदम 5, 10 या फिर एकदम स्विच ऑफ हो जाता है। दैट मीन्स कि फोन की बैटरी के अंदर जो एक्चुअल कैपेसिटी बचा हुआ है एंड फोन की डिस्प्ले के अंदर जो शो कर रहा है वो आपस में मिसमैच हो रहा है। तो इसी चीज को फिक्स करने के लिए आपको Battery Calibration करना होगा। इसको करने के लिए आपकी फोन की बैटरी को एकदम फुल चार्ज आपको कर लेना है एकदम 100% तक, और बीच में निकालना नहीं है जब तक कि ना वो 100% कंप्लीट हो जाए। 100% हो जाने के बाद चार्जिंग पिन को निकाल के आपको इस्तेमाल करना है और इस समय भी आपको बीच में चार्ज नहीं करना है और एकदम आपको 0% तक कर लेना है। मतलब कि आपको आपकी फोन को इस्तेमाल करते जाना है, करते जाना है जब तक कि ना वो ऑटोमेटिकली ऑफ ना हो जाए एकदम 0% में आके। फिर से आपको चार्ज में लगाना है एंड फिर से आपको एकदम 100% तक चार्ज करना है और इस बार आपको फोन को स्विच ऑफ करके ही चार्ज करना है और बीच में निकालना नहीं है। बस जैसे ही फोन 100% पे आ जाएगा आपकी Battery Calibration यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। अभी आपको ये जो मिसमैच वाला प्रॉब्लम है ये आपको नहीं देखने को मिलेगा। अब लास्ट और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, कई बार हमारे फोन के अंदर एक बड़ा अपडेट आता है, जैसे कि रिसेंटली one ui 6.1 का आया है, इसके बाद one ui 7 का आएगा, फिर one ui 7.1 का आएगा। मैं यहाँ पे मंथली सिक्योरिटी अपडेट्स के बारे में नहीं बात कर रहा हूँ, जो बड़ा अपडेट्स आता है हमारे फोन के अंदर उसकी बात कर रहा हूँ। और जैसे ही कोई बड़ा अपडेट इस तरीके का आता है, फोन को अपडेट कर लेने के बाद आपको आपके फोन को लैपटॉप या फिर कोई भी स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करके Clear Cache Partition कर देना है, क्योंकि न्यू अपडेट आने के बाद बैटरी प्रॉब्लम हमेशा ही लगभग सारे स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलता है। तो ये करने से वो प्रॉब्लम काफी हद तक फिक्स हो जाएगा। बाकी ये प्रोसेस आप किस तरह से कर सकते हो इसके रिगार्डिंग चैनल पे डिटेल में वीडियो अवेलेबल है, आई बटन में वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आप जाके चेक कर लेना। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात पर वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। इसके रिगार्डिंग अगर आपके मन में और कोई भी डाउट्स है तो नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.